खुश आमदीद दुबारा से आपको कहेंगे प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको वेलकम कहते हैं और अभी जो हम एक बहुत ही आहम टॉपिक पे आज प्रोग्राम में बात करने वाले हैं वो है जी हमारा तालीमी निजाम इन तमाम इशूस पे आज हम बात करेंगे किया इस तो गुलविश्टा हगूमतों ने क्या किया और आज जो है वो क्या होने जा रहा है इन तमाम बातों पे जो है वो डिसकुशन करने के लिए मेरे साथ मौजूद है जी प्रोफेसर दॉक्टर साजीद रशीद है जो के मेंबर सिंडीकेड भी है और इसके साथ साथ साबिक सदर है जी यह पेडरेशन ऑफ आल पाकिसान से और दूसरी चानि मेरे मेरे साथ मौजूद है यह जो डॉक साभो है ये साजिद रशीद साहब गुजिश्टा 2015-16 में सदर रहा है जबके जो आजकल सदर है वो भी हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर महबूब हुसैन साहब आप दोनों को खुशामदीद कहते हैं जी प्रोग्रेम में और इसके साथ साथ बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्रेम के लिए वक्त निकाला डॉक्स अब आप से बात का आगास करते हैं कि आप मौजूदा सदर भी है और इसके साथ साथ देख रहे हैं कि हमारे जो तालीमी निजाम है पॉलिसीज बनती हैं बहुत कुछ होता है लेकिन वो उपर जाने की बजाए दिन बदिन नीचे को आ रहा है क्या देखते हैं क्य करार देना इसके लिए बड़ी बुनियादी वजा है और दुसरी वजा यह है कि जब भी आप कोई तालीमी पॉलिसी तश्कील दें कोई मनसूबा बनाने की तरफ जाएं तो उसके जो बुनियादी स्टेक होल्डर्स हैं आप उनकी राय को शामिल करें जैसे अगर आप दोनिया ये है कि हमारी गवर्मेंट्स माई किसी एक गौर्मेंट की बात नी कर रहा है इतनी बी गुजरी है वह वह बेग्मेट्सीआ के साथ मिलकर बंद कमरें में बैठ कर और आप काॉस्ठ mee पालीशिस तो ले आती हैं लेकिन जब खुझालें तो प्र अमल दारामत डिलाज बेने हम पाकिसतान की 114 सरकारी जामियाद को यहां पर रिप्रेजन कर रहा हूं, हमारी एक फेडरेशन है, और यह फेडरेशन अपना इनपुट देती रहती है, हायर एजूक्रीचन कमिश्ट को भी और जो सुभाई हायर एजूक्रीचन कमिशन बने हैं, उनको भी और इसी तरह जो मुतलका सुभाई महकमाई तालीम हैं, उनको भी हम अपनी राय देते रहते हैं, अपने तोर पर देते हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि इन्हों ने हमें आफिशली किसी कमेटी का हिस्सा बनाया हो, या हमसे बाजाबता मुलाकात करके कोई राय ली हो, त जब तक तक तमाम स्टेक होल्डर्स की राय शामिल नहीं होगी, पॉलिसी इस तरह से पॉलिसी बन जाती हैं, जब किसी बंदे को मसायल का पता नहीं है? यह ऐसे ही है ना जी, कि आपको बिमारी का तो इलम नहीं है और अलाज करने हम बैट गया है, मैं बॉलिसा ने बिल्कुल ठीक बात कही है, कि गॉर्मेंट्स ने अपनी जो तरजी हाथ है, कोई भी जब पॉलिसी बनाते हैं, किसी भी मामले में, मुश्यत हो, तालीम हो, सहत हो, तो वो किस के लिए बनती हैं? वो पॉलिसी बनती हैं अवाम के लिए, अवाम को उसमें जब शामिल नहीं किया जाएगा, और हर गॉर्मेंट्स यह समझती है, कि जो हमारे अलेक्टिड मेंबर हैं, वो यह पॉलिसी बनाएंगे, और उनको बनानी चाहिए, लेकिन वो जो अलेक्टिड मेंबर हैं, जिनके वोट लेके वो आते हैं, उनको वो उन पॉलिसी में शामिल नहीं करते हैं, क्यों? कि उनके पास टाइम नहीं हैं, और मैं ये बड़े बावसूख जराय से आपको बता रहा हूँ, कि आज तक जितनी पॉलिसी बनी हैं, वो सारी बियोर आकरेसी, एक मिनिस्टर चेंज होता है, वो ही लेता है, वो ही अमला होता है, वो ही चीज़ें हो कहता है, यार मुझे लाओ हम्झोजाई में चीज़ साब मैंने प्राइम मनिस्टर को इमरान साहां खान Skynor अप अपनी प्रॉग्रेस देनी है वो प्रॉग्रेस क्या है वो ही है उसको सिर्फ जो है ना लिपस्टिक लगा के और मेक अप करके वही प्रानी चीज़ को उनके सामने पेस्ट के जाता है जानि वही फाइले हैं वही पॉलिसीज हैं उनको आगे पीछे करके उनके अलफास बदल के उसी अंदाज में दुबारा से पेश चोटी से मिसाल मैं आपको दे देता हूँ अभी महभू साब ने पंजाब हायर एजुक्शन कमिशन की बात की है पंजाब हायर एजुक्शन कमिशन के चेर्मेन का ओधा अब दिसंबर में खत्म होने लगा है इस गोवर्मेंट को आई साओ दिन हो गए हैं इनको पता था कि बही ये दिसंबर में चेर्मेन साब की टुनियोर खत्म हो गया है तो इसके लिए पॉलिसी बनाते है कि चार महीने दो महीने पहले एड़टाइसमेंट करते एक वो ट्रांसपेरन प्रोसेस है उस पे करते इस वक्त तेरा जामयाद के वाइस चांसलर नहीं है सरकारी जामयाद के तेरा वाइस चांसलर और यही पॉलिसी पिछली गवर्मेंट की थी पंजाव उनिवस्टी में पिछले दो सा का सरबराह ही ना हो जिस जामिया का सरबराह ही ना हो तो वहां से आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं अच्छा में भूब साब आपकी तरफ आउंगी के बड़ी अच्छी इन्होंने बात की है कि जब एक इदारे का सरबराह नहीं है वो किस तरह से चलेगा और जब सरबराह नही क्यों नहीं लगाया जाता है क्या समझते हैं क्या वज़ें देखें मैंने पहले बहुत करी कि यह प्राइटी अगर नहीं होगी तो नहीं होगे अब पिछली गार्मेंट जो है यह बिलकुल ठीक बात है कि उस वक्त पंजाब जैसे बड़े सुबे में जहां पर 34 सरकारी जाम पुरी सेट अप के तहट यह सिस्टम्स लाया जाता है इसकी वज़ा किया है मैं आपके बताता हूं कि जो यह स्यासी गर्मेंट्स होती है इनके पुलिटिकल मॉटिवस होते हैं सम टाइम यह एक एक्टिंग वाइस चांसलर से यह आर्जी यह अबूरी वाइस चांसलर से परवाना चाहते हैं जो शायद पर्मेंट वाइस चांसलर नहीं कर पता इस वज़ा से भी यह लिंगर आउन करते रहते हैं और देखते रहते हैं कि यह हमारे स्यासी मकासद को किस हद तक फुल्फिल करने की पोजिशन में है जब पर्मेंट वाइस चांसलर आ जाता है तो सब ठीक है हो लेकिन जब वो साथसा की और अपने इदारे की बात होगी फिर मामलत खराब होना शुरू हो जाए जैसे अभी अबूरी हकोमत आई थी तो उस अबूरी हकोमत के अंदर कोई पर्मेंट पॉलसी बनी है नहीं बनी क्योंकि वो कहते हमारा काम सिर्व इतना था क हम आए हैं हमने एलेक्शन करवाना है और एलेक्शन करवाके हमने जो है नहीं गौर्मेंट आएगी वो अपनी पॉलसी बनाएगी अब ये गौर्मेंट को आए भी सो दिन हो गए हैं और उसमें एक और चीज़ मैं आपको बताओं एक और मैजे बहुत ज़्यादा इखतला काफ है इस बात से के ग्रेट 22 का वाइस चांसलर आपने पॉइंट करना है और उसके लिए आप एक सेक्शन आफिसर के अफिस के अंदर उनको इंटर्वी के लिए जनाब अली बठाई रखते हैं और छेचे घेंटे इंतजार कराया जाता है एक क्लरक के पास उनको खड़ा कर दिया जाता है मतलब यह एक बड़ी मनलब मेरा खैल है वो कावें जोने तरक्की करनी होती है वो अपने उसकाद को इज़त देते हैं इस अगर आपने मुलक को चलाना है मुलक के अंदर आपने दानश्वर करने हैं तो उनको पालिसी जो नहीं बन रही किसी दारे का पर्मिनेंट वॉस चांसलर नहीं है पूरी यूसिटी डिस्टाइब हो जाती है ना सिरिफ तल्बा उ तालबाद पर बलकि वहाँ का पूरा जो इंदामी और तालीमी निजाम है वो मुतासर होता है, पॉलिशीज नहीं बन पाती है, और जो युमनिस्टीज की स्टेशिरी बाडीज हैं, जायरे कि वो पूरी तरह से फंक्शनल नहीं हो पाती है, बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं, जो कि पर्मेट वाइस चांसल की मुझूदगी में होना होते हैं, जब त होता है, तो इसमें जाहरे के हकोमत को चाहिए, कि वो एड़ाकिजन की बजाए एक एक रेगुलर पर्मनेंट सिस्टम की तरफ तब वज़ो दे, और देखें, हम यह कहते हैं कि दुनिया तरकी की मनाजल ताय गर रही है, उसकी बन्यादी वज़ा यह है कि वहां की एजूक को लीड करते हैं, अगर अच्छा एंजिनियर है तो उसके पीछे भी आपको एक अच्छे उस्ताद की पोशिश नजर आएगी, अगर अच्छा कोई साइंटिस्ट है तो उसके पीछे एक उस्ताद नजर आएगा, तो जब तक उसाधिजा खुद इन इंतजामी मसायल में और उसकी बनियादी वज़ा ये अच्छा ही होता है, तो वो पूरी तरह से अपनी परफॉर्मस्स नहीं दे पाएंगे, अब बेकुल, जब तक साधिजा सेटिसफाइड नहीं होंगे, तब तक वो किस तरह से डिलिवर कर सकेंगे, ये बताएगा कि हमने देखा कि घुजि उसकी रिज़न ये है, कि जब आप एक उस्ताद या एक वाइस च्छान, इसमें सिंपल एक चीज़ है कि राइट परसन फॉर राइट पोस्ट, जब तक हम ये चीज़ नहीं करेंगे, और अभी आप देखें कि जो भी अगर हम एजुकेशन सिस्टम में तबदीली लाना च के लिए, अब मुझे एक चीज़ और नहीं समझाती है, ये पॉलिसिस के आपने बात की है, और आप ने इसका असर का है कि तल्बा तालबात पे इस तरनकी के से पड़ेगा, कि एक वाइस चांसलर लगाने के लिए जो हमने क्राइटेरिया बनाया है, अब उस क्राइटेरि को उस कमेटी का किन्वीनियर बना दिया गया है, और जो पर्मनेंट वाइस चांसलर सरकारी जामियात को उनको उनको अंडर कर दिया गया, मलब ये मैं वो कह रहा हूँ, ये प्राइवेट माफिया जो है, ये इस तरफ सरकारी, उनके मेर्बरान को ज़्यादा जगा दी करने के लिए? देखें, ये जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं वो प्राइवेट केमपसिस जो कुले थे, अब जब ये फिलोसिफी आई थी ये जब आइडिया लांच किया गया था, उसको अबन्यादी मकसद ये था कि ऐसी जगों पर ये प्राइवेट के नाम पर खोले जहां पर सरकारी जामियात की रिसाई नहीं है और मजाफाती अलाकों में, लेकिन अब आप देखें के लाहूर जैसा बड़ा शहर जिसे एक जमाने में कॉलिजिस का शहर का जाता था, आज ये उनिस्टी का शहर है, यहां पर पाकस्तान में सब से जादा जामियात हैं, सब अगर उनको इजाज़त मिली थी कि आप सो स्टुडेंट्स को एडमिशन दे सकते हैं, तो उनने पांच सो को दे दिया, अब जाहर है कि वो चार सो जो थे वो इस्तिजाज की तरफ जाएंगे, तो ये गवर्मेट को रिव्यू करना चाहिए, कि अगर आप प्राइबेट प इन पब्लिक प्राइबेट पार्टनर्शिप के नाम पर केंपशिस की जरूरत नहीं है, मेरा ख्याल है कि ऐसी जगों पर ये खोलने चाहिए थे, जो दूर दराज हैं, जैसे लहूर के मजाफात में, अगर आप समझें कि इस तरफ अगर कामों की है, या मरीद के है, या व फर्मार होती जारी है, लेकिन वही बात है कि जो हमारे इग्नोरेंस वाले एरियास हैं, वो अभी भी इग्नोर हो रहे हैं, डॉक्स अब आप क्या कहना चाहेंगे, हकूमत का सौ रोज और उसमें निजाम तालीम पर कितनी जो है, वो से फौकियत दी गई है, और कितना ख्य आपने क्या पॉलिसी हाईर एजूकेशन के लिए मरत्ब की, अगर नहीं की, चले पॉलिसी तो नहीं दें, आपने स्टेक होल्डर के साथ को मीटिंग्स की, मैंबू सान जैसे अभी कहा, कि सबसे ज़्यादा बड़े स्टेक होल्डर तो उस्ताद हैं, उसके बाद तल्बा तालबात हैं, तो आपने उनके कोई नमाइंदा तन्जीम को बलवाया, या वाइस चांसलर को दो चार पांच वाइस चांसलर को बलवा के ये मतलब नहीं होता, कि जी हमने एक पॉलिसी बना ली, मैं एक छोटी से मसाल, इसलिए बार बार मैं इसकी तखरा ये करता हूं, कि जब तक आप एक सही बंदा उपर नहीं बठाएंगे, अब मुझे ये बताएं, अभी पिछली जो पॉलिसी बनी थी, जिसके उपर हमने इस्तजाज भी किया, लेटर भी लिखा, और तमाम जो असाद्जा की तरफ से इसके उपर आया, कि आपने ये उसके अंदर ये जो एक बिलियन की फंडिंग करती है, आप और ये प्रोजेक्स गौर्मेंट टू गौर्मेंट होते हैं, लेकिन चंद लोगों को नवाजने के लिए, या चंद लोगों जो बियोक्रेट वहां पे बैठे थे, जो वहां पे, अब जो वाइस चांसलर लगे है, एच इसी ने सर्विस होगी, उसने 20-25-30 साल पहले पी-एच दी की होगी, तो वह अपना आएंगे, उस वक्त जो पी-एच दी बाहर से करके आए, अब मुझे अभी एक ये क्राइटियर मनाया है, आपके इस बात पे आपने कहा है, जी कोई हकुमती नुमाइंदा होता है, तो आप सालों से बचने के लिए, लेकिन फिर भी हम डिसकेशन जो है, लेकिन ये स्वाल उनके पास जरूर रखियो हो, राज का अगर वो प्रोग्राम देखेंगे, तो इस स्वाल का मुझे जवाब दे, सिर्फ दे देंगे, बड़ छोटा से स्वाल है, कि पी-एच डी, टॉप फ जो पैसे वाले होते हैं, क्योंकि कोई भी आम आदमी उन यूनिवस्टी की फीस और फोर्ड नहीं कर सकता, और एक्च इसी ने कोई ऐसा बंदे नहीं है, जिसको हावर्ड में या ऑक्सफोर्ड में बेज़ा हो, मुझे बता दे एक्च इसी कि कौन सा बंदा है, कि जिसको म मैंने कैनड़े से पीईडी की है, मैंने जो उनिवस्टी है वहां से और अपने खर्चे पर मैं करके हूँ, मैं इसलिए इस चीज के खलाफ हूँ, कि एक आम बंदे को मोकर नहीं देखे, कि सातिजा को स्कॉलर्शिप उस तरह से नहीं मिलते, जिस लेवल का इनको कोई भी चांसलर चाहिए होता है, क्या कहेंगे इस हावाले से कि अगर जो बंदा मतवस्त तबके से है, वह यहां पर M.A.C. कर लेगा, M.A.C. कर लेगा, M.Phil कर लेगा, लेकिन जब उसे पीईडी की जरूरत होगी और किसी अच्छे इदारे से तो फिर उसे बाहर जाना है, वो टीचर ट्रेइडिंग की बाते तो बहुत की जाती है, तो वो बस बाते ही हैं क्या, देखें, पात फिर वहीं पर आजेगी, कि आपने कोई भी पॉलिसी बनानी है, तो उसको पहले डिबेट करें, अभी आप मिनिस्टर साब की बात करें, मैंने खुद उनको रिटन है, या जो फोकल परसन है, अचा, मैं भूब साब, आपने भी बात की, कि आपने खुद उनकों से बात भी की, लेकिन उनकों से कोशिश की के रापता करें, तो मुझे तो यहां से यही लगता है, कि शायद वो निजामें तालीम पे उस तरह से बात करने से हिच्की चाह रह करेंगे, हम एक दूसरे का सामना नहीं कर पाएंगे, तो सिस्टम बेठर नहीं होगा, अगर हमारा एजनड़ा यह है, कि हमने मुलक आगे लेकर चलना है, तो फिर हमें एक टेबल पर बैठना होगा, हमें मकालमा करना होगा, हमें डायलॉग की तरफ जाना होगा, हमें एक तो convince करना होगा, कि यह हमारी राय है, यह आपकी राय है, आएं किसी एक राय पर मुत्तफिक होते हैं और फिर आगे चलते हैं, मैं तो यह कहता हूँ कि पाकिस्तान की जितनी भी सियासी जमाते हैं, यह अपने इस्यूस के ऊपर तो all parties conferences करती हैं, यह सब मिलकर आएं, बैठें और तलीम के issues पर एक all parties conference करें, और उसमें एक 20-25 साल के लिए एक तलीमी policy तश्कील दें, कि किसी की भी government आए, किसी भी सियासी पार्टी को इक्तिदार मिले, वो पावर में आए, वो उस policy को replace नहीं कर सकेगी, एक 25 साल का मनसुबा दें, और फिर सारे मिलकर पूरी इसको follow करें, हमारे यहां पर problem यह होता है कि एक government आती है, वो अपनी policy ले आती है, और दूसरी जब आती है, तो वो इसको बिलकुल मुस्रद कर देती है, अब ऐसा नहीं होता कि वो पहले वाली policy all together गलत थी, अब आप देखें कि आपने जाहरे कि system को अगर आगे लेकर चलन करेंगे, हम बैठेंगे नहीं, मसायल का हल नहीं डूंडेंगे, तब तक मसायल का हल हमें नहीं मिलेगा, तो अब सबने भी बात कि, साजी सब क्या समझते हैं, तालीमी policy जो पहले बनी थी, उन पर अमल दरामत हुआ? देखें, जी policy बनती है, अमल दरामत नहीं होता, पेलक इसमें ये खामी, ये खामी होंगी, बड़ी अच्छी बात कि महबूब सामने, कि तमाम और असम्बली के अंदर आज तक किसी तालीमी policy के अपर बहस की है, ये सौ दिन होगें, ये सौ दिन के अंदर कहीं भी और जक्सा नजामे तालीम की बात हर गॉर्मिन करती है, हर गॉ एक पॉलिसी मेकिंग बाडी है, हची सी का जो रोल है, उसमें युनिवस्टी को अठानिमस देनी पड़ेगी, एक मैंने तो सिंपल है, अभी आपको बताई कि एक हाईर एजुकेशन डिपार्डमेंट का सेक्शन ओफिसर ये समझता है, युनिवस्टी हमारे अंडर है, का किस तरह से हमारा निजाब तालीम बेहतर हो सकता है, क्या मैसिज देना चाहेंगी? निजाम तालीम किस तरह से बेहतर हो जाए? जो है, वो बेतर अंदास में इंपलिमेंट किया जाए, पॉलिसी बनाया जाए और उसके बाद उस पे अमल दरामत भी हो सके. बहुत शुक्रिया साधित साहब आपका, महबूब साहब आपका, आपने बड़ी अच्छी डिसकेशन की आज के प्रोग्रेम में और बड़ा अच्छा एक मैसिज भी मिला, कि जब तक तमाम स्टेकोल्डर्स को इकठा नहीं किया जाएगा, तो फिर किस तरह से पॉलिसी ब बनती है, पॉलिसी फिर वैसे ही बनेंगी कि इंटरनेशनल स्टैंडर्स को उठा लिया गया, उनको देख लिया गया, पॉलिसी बना दी गई पेपर पर, लेकिन उसके बाद अमल धरामत करना जो है, वो सभी भूल जाते है, ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक से वापीस आएं के हवारे साथ रहेंगे का